AnuRiti Jyotish kendra kundli part 84 में आपका स्वागत है। इस लग्न की अगर बात करें, आज हम रत्नों की सीरीज को चालू कर रहे हैं कि कौन से लग्न में कौन सा रत्न पहनना चाहिए। तो सबसे पहले मेष लग्न में अगर रत्न की बात करूं तो मेष लग्न में जो केंद्र है, पहला, पांचवा और नवा, केंद्र और त्रिकोण, ये केंद्र भी है त्रिकोण भी है। तो अगर बात करें तो मंगल, अगर मंगल देव इस लग्न में जीरो से दस डिग्री, जीरो से छः डिग्री, आठ पाँच डिग्री तक बैठे हैं, सात डिग्री तक बैठे हैं, आठ डिग्री तक बैठे हैं, तो इनका रत्न आप ज़रूर पहने। मंगल का जो रत्न होता है वो मूंगा आप धारण कर सकते हैं। लेकिन अगर मंगल देव छः आठ बारह में आ जाएं, अपनी कुंडली में देख लें, अगर छः आठ बारह में तो उनका रत्न बिल्कुल धारण नहीं करना है, ठीक है। अगर वो छः आठ बारह में आके सूर्य से अस्त हो जा रहे हैं, यहाँ पर सूर्य भी आ जाए मंगल देव के साथ, वो अस्त कर दें, तो आप उनका रत्न छः आठ बारह में कहीं भी पहन सकते हैं, यहाँ यहाँ कहीं भी। दूसरा जो रत्न है इसमें, तो सूर्य, अगर सूर्य डिग्री वाइज कमज़ोर हो तो सूर्य का माणिक आप क्या कर सकते हैं, पहन सकते हैं। अगर सूर्य छः आठ बारह में है तो उनका रत्न बिल्कुल मत पहनिएगा, अगर वो सूर्य से अस्त हो जाए तो पहन लीजिएगा। अगर मैं गुरु की बात करूं तो गुरु का पुखराज रत्न आपको कब पहनना है, जब वो डिग्री वाइज पाँच डिग्री, छः डिग्री, आठ डिग्री के हैं तो उनका रत्न आपको पहनना है। तो यहाँ पर आपको गुरु का रत्न पहना जा सकता है, लेकिन अगर गुरु छः आठ बारह में आ जाए और सूर्य से अस्त ना हो तो उनका भी रत्न आपको नहीं पहनना है। चौथा रत्न इस लग्न में अगर आप पहनना चाहें तो मेनली वो पहन सकते हैं आप चंद्र का रत्न, क्योंकि चंद्रमा इनके मित्र हैं, तो चंद्रमा का रत्न आप यहाँ पहन सकते हैं। अगर चंद्रमा डिग्री वाइज कम है, आज छः डिग्री सात डिग्री, और वो छः आठ बारह में नहीं है, तो आप चंद्र का रत्न आप तीसरे घर में भी हो तो मत पहनिएगा, तो आप उनका रत्न यहाँ पहन सकते हैं। अब एक क्वेश्चन उठता है, क्या शनि का रत्न पहन सकते हैं? शनि इस लग्न में सम है, शनि अगर शनि अगर डिग्री वाइज कम हो तो उनका भी रत्न यहाँ पहना जा सकता है, ठीक है। अब अगर कोई ग्रह छः आठ बारह में आता है और वो सूर्य से अस्त हो जाता है तो उसका रत्न आप पहन सकते हैं। इस लग्न में अगर बुध की बात करूं तो बुध अति मारक है, बुध का रत्न अवॉइड करें। शनि का जो रत्न है वो है नीलम और बुध का जो रत्न है वो है पन्ना, तो बुध का रत्न आपको नहीं पहनना है। इसके अलावा शुक्र का रत्न भी आपको नहीं पहनना क्योंकि शुक्र इसमें मारक गिने जाते हैं, ठीक है। तो शुक्र का कौन सा रत्न है? हीरा। तो इस लग्न में जो रत्न पहनने मंगल, चंद्र, सूर्य, गुरु के पहन सकते हैं, लेकिन वो छः आठ बारह में ना जाए और छः आठ बारह में जा रहे हैं तो सूर्य से अस्त नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये था वीडियो रत्न मेष लग्न में। वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाकी सूर्य का माणिक, चंद्र का मोती, मंगल का मूंगा, बुध का पन्ना, गुरु का पुखराज, शुक्र का हीरा, शनि का नीलम, राहु का गोमेद और केतु का लहसुनिया रत्न होता है। धन्यवाद।